नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। नवरात्र चल रहे हैं, आप सब उपवास भी रख रहे हैं। यूं तो उपवास का अर्थ है परमात्मा के उप में वास करना, भोजन से हम दूर रहें, कुकिंग में ज़्यादा समय ना बिताएं, ऐसा तामसिक भोजन ना करें, भारी भोजन ना करें, अपने आप को हल्का रखें। और आपने देखा भी होगा जब हम चढ़ाई करते हैं तो सबसे पहले आपका जो भी ट्रैवल एजेंट या आपका ट्रैवल गाइड है वो आपको ये कहता है कि जितना हो सके अपने आप को हल्का रखिए। तो ऐसे ही नवरात्र में जब आप शक्ति साधना करते हैं, देवी की आराधना करते हैं, तो आपको अपने आप को ऊर्ध्वमुखी रखना है। जितना हैवी भोजन खाएंगे हमारा हम अपने आप को नीचे की तरफ अनुभव करते हैं, थका हुआ अनुभव करते हैं, नींद आती रहती है। तो ऐसा ना करके कायदे में हमें सात्विक आहार लेना चाहिए, फ्राइड फूड नहीं लेना चाहिए। पर कभी-कभी हम ख़ास तौर पर नवरात्र में तला हुआ भोजन कर लेते हैं, पकौड़े, कुट्टू के पकौड़े या फ्राइड चीज़ें खाते हैं और ऐसे में क्योंकि वो हमारा रूटीन भोजन नहीं होता तो एसिडिटी हो जाना बड़ा नॉर्मल हो जाता है। मैं आपको कुछ ऐसी आसान सी टिप्स आज बताने वाली हूँ जिससे आपके उपवास पर, आपके व्रत पर कोई इफेक्ट ना पड़े और इन सिंपल सी टिप्स से आप अपने एसिडिटी की समस्या को गुड बाय कह सकते हैं। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि भोजन उपरांत 30 सेकंड्स के लिए आप वायु मुद्रा का अभ्यास करें। कैसे करेंगे वायु मुद्रा? अपनी पहली उंगली को अंगूठे के रूट से, यानी पहली उंगली के टिप को अंगूठे के रूट पर टच कर देंगे और अंगूठे को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। बाकी की तीनों उंगलियां बिल्कुल सीधी रहेंगी। ध्यान से देखिए, पहली उंगली के टिप को अंगूठे के रूट से टच किया और अंगूठे को फोल्ड कर दिया, बाकी तीनों उंगलियां बिल्कुल सीधी, और इसको अपने घुटनों पर टिका देंगे। जब आप इन्हें घुटनों पर टिकाएंगे तो ये ध्यान रखिए कि हथेलियां आकाश की ओर खुली रहेंगी, ज़मीन की ओर नहीं रहेंगी। 30 सेकेंड्स वायु मुद्रा का अभ्यास आप हर मील के बाद करेंगे तो आप एसिडिटी को आराम से गुड बाय कह सकते हैं। दूसरा काम आपको ये करना है कि आप करेंगे वज्र आसन का अभ्यास।
वज्रासन के लिए हम अपने घुटनों के बल आ जाते हैं, दोनों पंजों को मिला लेंगे, एड़ी को खुला रखेंगे, खुली हुई एड़ी पर अपने हिप्स को टिका देंगे, अपने हाथों को अपने घुटनों पर टिका देंगे, आंखें बंद, कमर सीधी, नॉर्मल ब्रीदिंग।
वज्रासन एकमात्र ऐसा आसन है जिसको आप मील्स के बाद कर सकते हैं और करना चाहिए। अगर आप हर मील के बाद वज्रासन में बैठते हैं तो आपको एसिडिटी बिल्कुल नहीं होगी, आपको डाइजेशन से जुड़ी हुई कोई भी समस्या नहीं होगी। तीसरा काम आपको ये करना है कि भोजन उपरांत यदि आपके पास लेटने का प्रावधान है और आप लेट सकते हैं तो आठ सोलह बत्तीस का नियम अपना लीजिए, यानी आठ श्वास आठ काउंट आप दाईं करवट से लेटें, सोलह काउंट फिर कमर के बल लेटें और बत्तीस काउंट आप बाईं करवट से लेटें। इस बत्तीस को तीन सौ बीस मत होने दीजिएगा, बहुत से लोग सो जाते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। तो आठ सोलह बत्तीस का नियम अपनाइए, वज्रासन का अभ्यास कीजिए, वायु मुद्रा का अभ्यास कीजिए, लेकिन साथ में कोशिश करिए कि बहुत तले हुए भोजन का सेवन ना करके व्रत करें, चरत ना करें, लेकिन उपवास ज़रूर करें, परमात्मा के उप में वास ज़रूर करें। देवी आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करें। धन्यवाद।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.